टीवी की मशूर एक्टर्स एश्वेर शर्मा ने अपनी एक्टिंग से लोगों का खोग दिल जीता है। गुमे किसी के प्यार में की पाकी बन कर एश्वेर शर्मा को भले ही लोगों की नफरत जेली बड़ी लेकिन आज भी उनकी एक्टिंग की तारिफ की जाती है। गुमे किसी के प्यार में के बाद ऐश्वेर शर्मा ने खत्रों के खिलाडी 13 और विपोस 17 में भी हाथ आजमाया था इन दिनों ऐश्वेर शर्मा भले ही टीवी से दूर हैं लेकिन शोशल बीने के जरिये फैन से जुड़ी हुई है हाली में उन्होंने इंस्टाग्राम पर स्टोरी शेयर की है जिसमें उन्होंने जताया कि वो जिन्देगी के उतार चड़ाओ से तंग आ चुपी है एश्वेर शर्मा ने अपनी पोस्ट में गुस्य का भी जिक्र किया एश्विर शर्मा ने अपनी पोस्ट में लिखा कि मुझे बिना कुछ सोचे समझे बोलने वाली और बेसबर इंसान के तौर पर जाना जाता है लेकिन कोई देखना नहीं चाहता कि मैंने मों से दिये हैं और इंतिजार भी किया है और सब अच्छा होगा मैंने हमेशा ही सकरात्मक चीजों को देखने की कोशिस की है और लोगों को माफ भी करना चाहा है लेकिन जब सीमा पार हो जाती है तो मैं रियक्शन देती हूँ और एक जौला मुखी की तरह फटती हूँ और मैं बुरी इंसान बन जाती हूँ ऐसे वक्त में मेरा इम्तिहान ले रहा है मैं इस सीदिय के साथ ताल मेल बैठाने की कोशिस कर रही हूँ लेकिन मुझे पता नहीं कब तब फिलाल देखना हुगा कि इस पोश्ट पर एश्वर्य के फैस और उनके पती नील किस तरह का कमेंट करते हुए नजर आते हैं